हेलो गाइज, वेलकम बैक टो आचैनल सिंगला पैजिस आज हम फिजिक्स और कमिस्टी की बात ना करते हैं आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसने हमारे एकॉनमी, हमारे स्कूल लेवल, हमारे कॉल्जिस पे काफी एफेक्ट किया है जी हाँ, हम बात करेंगे करोना वाइरस के बारे में इस करोना वाइरस के चलते हैं, जहाँ एक परसन, दूसरे परसन से मिलने से भी डरता है उसे डर लगता है कि हाँ, कहीं मुझे भी करोना वाइरस ना हो जाए वहीं एक ऐसी टीम जो 24 आर हमारे लिए एफलेबल है हमारी डॉक्टरेट टीम जहांपे डॉक्टर्स, नर्सिस और उनकी हेलपर्स 24 आर्स काम कर रहे हैं इसलिए कि हमें प्रोटेक्शन्स मिल चगे तो हमें क्या करना है हम उनकी हेल्प कैसे कर सके हम अपरे तो हेल्प कर रहे हैं, हम प्रिकोशन्स कर रहे हैं हम सैनिटाइजर से अच्छे यूज़ कर रहे हैं, हम हैंडवाश कर रहे हैं हम किसी से कोंटैक्ट नहीं कर रहे हैं बट हमने उनकी भी हेल्प करनी है तो अब अगर चाते हो कि हम उनकी हेल्प करें तो आपका best है कि अगर आपको लगता है कि कुछ क्रोना वायर्स के आप में कुछ पता है, कुछ भी आपको informations हैं, वो अपने online method से सबको transfer करें, अपनी knowledge को shares करें, बट rumors मत फैलाएं, आप से हाथ चोड़ के वेंति हैं, please rumors मत फैलाएं, लोग में काफी ये डर बना हुआ है, उ हम easily से क्रोना वायर्स से भी fight कर सकते हैं, तो please thanks किजिए, अपने doctorate team को, अपने helpers को, जो हमारी help के लिए 24 hours available है, और मैं बात करना चाहूंगा, अब कहा जा रहा है कि अगर हमारे environment का temperature 26 degrees healthier से rise कर जाएगा, तो इस क्रोना वायर्स का effect काफी हद तक कम हो जाएगा, मानो या न मानो, बट कहने की बात है, अगर वही हम, डेली, 3-4 glass गरम पानी के पी रहे हैं, यह क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि आपको पता है कि आजकल थोड़ा सा बारिश का मोसम है, थोड़ा सी ठंड है, अगर इस मोसम में हम 26 degrees Celsius को नहीं ले सकते, अचीव नहीं कर सकते हैं, तो क् अपने body core temperature का थोड़ा बहुत maintain रखे सकें, अपने आपको healthy रख सकें, कैसे हमने क्या करना है, simple, 4 glass गरम पानी पीना है, कम से कम 4 glass गरम पानी पीएं, यह क्या चीज है, यह से precautions हैं, किसे precautions, क्रोना वाइरस से, और जिन बच्चों की थोड़ी सी study में problem होगी, जैसे कि अब ब गिये जा रही है, मैं कोशिश करूँगा कि उसके unit first was, दोनों की 10th, और पहला, दोनों की first unit तो मैं complete जल्द से जल्द करतूं, इसलिए जो बच्चे अब घर पे बैठी हैं, वो वीडियो से पढ़ सकें, प्लीज, इस वीडियो को share करिये, यह video उन बच्चों के लिए भी helpful ह जो STEM गर पे बैठी हैं, ना वो पढ़ सकते हैं, ना वो भी जा सकते हैं, at least उनका एक काम तो अच्चा किया जा सकता है न, yes, जैहिन, जैबारत, thank you